वेलकम टू दिस चैनल आज मैंने जवाब के लिए रिक्रूटमिट लाई है यह जो रिक्रूटमिट है यह आई है आफिस अफ दी चीफ मेडिकल अफीसर राजोरी की तरफ से नहीं के एंडर यह रिक्रूटमिट है आपको कंप्लीट इंफर्मेशन मिलेगी वीडियो को सब्मिट करना है CMO आफिस राजोरी में 21 दिन तक आप अप्लिकेशन फार्म सब्मिट कर सकते हो वेकेंसी जो है सबसे पहले यहां पर FMPHW की है इसमें सैलरी जो है 14,040 पर मत है 39 टोटल वेकेंसी है असेंटिट क्वालिफकेशन है यहां पर डिप्लमा होना चाहिए FMPHW क एज अप टू 45 एर्स है डिजारेबल जो क्वालिफकेशन है यहां पर एक साल का एक्सपिरिंस होना चाहिए सेलेक्शन क्राइटेरिया जो है स्क्रीनिंग टेस्ट के 35 पाइंट से मैटरी के 10 डिपलमा के 15 स्किल टेस्ट के 20 एक्सपिरिंस के 20 जिसमें से 10 पाइंट कोवीड एक्सपिरिंस के मिलेंगे अगर आपके पास असेंशिल क्वालिफकेशन है वो डिजारेबल नहीं है तब यह आप अप्लाई कर सकते हैं नेक्स नहां पर टर्मस और कंडिशन से यह हाइरिंग जो है 31 मार्ज 2023 तक है एरली बेसिज पर इसको एक्सटेंड भी किया जाएगा तो टंप्रेरी बेसिज पर यह विकेंसिज हैं विकेंसिज बाद में कम जएदा भी हो सकती हैं यह विकेंसिज जो है नन ट्रांसफरेबल हैं मतलब आपकी ट्रांसफर वहरा नहीं होगी यहाँ पर लोकल क्राइटेरिया को प्रेफर किया जाएगा सेलेक्शन में लोकल के इंडेट को प्रेफरेंस मिलेगी इसमें सिर्फ डिस्टर ग्राज़ोरी वाले अपलाई कर सकते हैं उसके बात जो डाकुमेंट्स आपको लगाने हैं उसमें डेत अउ बर्ट सेटिटेट्ट, 10th की मार्कशीट, 12 मार्कशीट, 2 बेसीक असेंचि क्वालिफकेशन सेटिफिकेट, डिघ्री डिपलममा जहाँ पर मार्कशीट आपको सारे एयर्स मिस्टर की लगानी है एक कंसालिडेटी मार्क शीट आपको लगानी है जिसमें सारे येर्स मिस्टर के मार्क्स होने चाहिए दो मिसाल सेटिफिकेट और दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ ये आपको चाहिए तो बाई हैंड आपको अप्लिकेशन फार्म सब्मिट करना है इमेल